हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
Prof.Dharmender Sharma जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार, jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए बात करते हैं एक बहुत सुंदर पर्व rakshabandhan की। rakshabandhan, हम अपने हाथ में कलावा बांधते हैं, मोली बांधते हैं, खमनी भी इसको बोला जाता है पंजाब के क्षेत्र में, और अपनी अपनी प्रांतीय भाषाओं में नाना भांति से कोई खमनी कहता है, कोई मोली कहता है, कोई कलावा कहता है, कोई डोरी कहता है, कोई पूजा का धागा कहता है। तो ये जो हम हाथ में ये धागा बांधते हैं, रक्षा सूत्र बांधते हैं, ब्राह्मण जब पूजा करते हैं तो आपकी कलाई पर जिस वक्त ये रक्षा सूत्र बांधा जाता है तो कहीं ना कहीं रक्षा के घेरे में आपको सुरक्षित किया जाता है। आपकी सुरक्षा रहे, आपकी रक्षा रहे, देवी देवताओं की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहे। और ये रक्षा सूत्र आपकी रक्षा तो करेगा ही करेगा। और आप आज ऐसा एक शपथ ले रहे हैं कि जीवन भर आप भगवान की सन्निधि में रहेंगे, जीवन भर आप धार्मिक अनुष्ठान करते रहेंगे। उसी की एक परिकल्पना, उसी का एक दूसरा आईना, एक बहन अपने भाई की हथेली पर जब रक्षा सूत्र बांधती है तो वो रक्षा बंधन बन जाता है। बहन का भी तात्पर्य अपने भाई की सुरक्षा के लिए है, अपने भाई की रक्षा के लिए, अपने भाई के सुंदर जीवन के लिए है। सुंदर जीवन की मंगल कामना एक बहन भाई के लिए करती है। मेरे दर्शकों, आप में से कई बार ऐसे भी बहुत लोग होते हैं जहाँ कहीं इस रिश्ते में दरार आ जाती है, मन मुटाव आ जाता है। तो इस तीज पर, इस पर्व पर, इस मनमुटाव को इस बार आप ज़रूर उखाड़ फेंकें, अर्थात मन मुटाव को दिल में जगह न दें। आपको इस rakshabandhan को अवश्य मनाना है। आप ये न समझें कि बहन आती है या बहन के पास हम जाते हैं, महज एक धागा बन जाता। ये धागा नहीं है, ये प्यार का धागा है, तोड़े से नहीं टूटता। इसीलिए हम भाई लोग चाहे बहन से कितने भी बड़े हों, छोटे तो छोटे हैं ही, कितने भी बहन से बड़े हों हमेशा छोटे रहते हैं। बहन माँ तुल्य होती है। कहना नहीं चाहिए, कई बार कुछ लोगों की माँ संसार से चली जाती है, बहन का प्यार माँ से कम नहीं होता। इसीलिए इस रिश्ते में भेदभाव नहीं होना चाहिए। भाई को किसी का नहीं सुनना है, बहन को किसी की नहीं सुननी है। बस इस रिश्ते में एक मिठास की आवश्यकता है। और वास्तव में जहाँ चाहे ब्राह्मण हथेली पर कलाई पर धागा बांधे देवताओं के मंत्र का उच्चारण करता हुआ, और चाहे बहन कलाई पर राखी बांधे, रक्षा सूत्र बांधे, धागा बांधे, दोनों में समानता है। वहाँ देवताओं से कामना और यहाँ एक बहन की भाई के प्रति शुभ मंगल कामना। इसीलिए कहीं पर ऐसा दर्द हो, मनमुटाव हो, कोई ऐसी टीस आपके मन में हो, सब कुछ भूल जाएं। एक माँ की संतान है, एक पिता की संतान है, एक उस परिवार में जहाँ आप बहुत हंसते थे, खेलते थे, कूदते थे, फांदते थे, खूब नोक-झोंक भी हो जाती थी। एक वो प्यार याद करें, एक वो समय याद करें, एक वो ज़माना याद करें, है ना। तो प्यार को ना भुलाएं, प्यार को वापस लाएं। मेरी आप सबसे यही प्रार्थना है। अब आइए मैं बात करता हूँ rakshabandhan के बारे में। हमेशा rakshabandhan पूर्णिमा में ही होती है और पूर्णिमा के समय एक विशेष चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि भद्रा वास ना कर रही हो। भद्रा समय जो होता है, भद्रा काल जो होता है, वो अशुभ समय माना जाता है। तो अशुभ समय में कोई शुभ काम करने से हम लोग परहेज करते हैं। इसलिए भद्रा अगर वास कर रही है, भद्रा का समय है, उस वक्त में जो rakshabandhan से संबंधित कार्य है वो नहीं किया जाता। भद्रा को निकाल दिया जाता है, उसके बाद में कर्म किया जाता है। तो कई बार आपके मन में तरह तरह की बातें आती हैं, तरह तरह के आपको मुहूर्त बताए जाते हैं, तरह तरह के आपको कई बार हम डर भी जाते हैं। एक साल मुझे खुद याद है कि आज rakshabandhan नहीं मनाया जाएगा, आज केवल दस मिनट के लिए मनाया जाएगा, तो ऐसा नहीं होता, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, है ना। हालांकि कई बार भद्रा एक लंबे समय के लिए भी विचरण करती है, लेकिन ऑप्शन हर चीज़ में आता। वहाँ हम चौगड़िया उठा लेते हैं, चौगड़िया में शुभ लाभ चर आदि के सभी मुहूर्तों को हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहली बात, आप बिल्कुल निसंकोच इस बार जो rakshabandhan है 15 अगस्त दिन भी देखो कैसा है, 15 अगस्त का rakshabandhan है और जो पूर्णिमा की तिथि है ये शाम छः बजकर एक मिनट तक पूर्णिमा रहेगी, यानी कि शाम को छः बजे से पहले पहले आपको rakshabandhan का ये पर्व मना लेना है, चाहे बहन आए या आप जाएं, इस कर्म को पूरा कर लें। दूसरी बात, दिन बृहस्पतिवार का है, ठीक है, दिन गुरुवार का है। भगवान श्री विष्णु का आशीर्वाद लेकर के, भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद लेकर के आप अपने rakshabandhan को मनाएं। एक चीज़ और बताएं, राहु काल का विशेष तौर से ध्यान रखें। उस दिन का जो राहु काल है वो मैं आपको बता देता हूँ। डेढ़ बजे से लेकर के दिन में मध्यान्ह डेढ़ से लेकर के तीन बजे तक राहु काल रहेगा, यानी कि डेढ़ घंटे का ये समय अगर अवॉइड किया जा सके तो करने का प्रयास करें, उस वक्त राहु काल चल रहा होगा। अब आपको अति शुभ मुहूर्त बता देते हैं। वैसे तो बहन ने जब भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांध दिया तो वो अपने आप में ही शुभ समय हो जाता है, लेकिन कई बार आपके मन में इस प्रकार के विचार आते हैं या इस प्रकार की चीज़ें आप सुनते देखते हैं तो आपका मन लालायित होता है, हमें बिल्कुल शुभ समय क्या चाहिए, तो उसकी भी चर्चा मैं आपसे कर लेता हूँ। दो तीन समय मैं आपको बड़े शुभ बता रहा हूँ, जो लाभ की घड़ियाँ हैं वो आप ध्यान रखें। सुबह छः बजे से लेकर के साढ़े सात बजे तक, क्योंकि पूर्णिमा जो है ये चौदह तारीख को ही पूर्णिमा, मैं आपको पूर्णिमा का भी समय बता देता हूँ। तकरीबन चौदह तारीख को चार बजे के आसपास से दिन में, तकरीबन चार बजे के आसपास से चौदह तारीख को ही पूर्णिमा लग जाएगी, इसलिए रात भर रहेगी और प्रातःकाल तो पूर्णिमा का योग रहेगा ही रहेगा। तो यदि आप बहुत जल्द चाहते हैं कि सुबह सुबह हम rakshabandhan के कर्म से फ्री हो जाएं, यानी कि कई बार कामकाज भी ऐसे होते हैं, तो सुबह छः बजे से लेकर के साढ़े सात बजे के बीच में शुभ समय रहेगा। इसके बाद दूसरा पड़ाव नोट करें, बारह बजे से दिन में बारह बजे से लेकर के डेढ़ बजे तक का समय बहुत सुंदर लाभान्वित रहेगा। एक योग और जान लें, शाम को चार से छः के बीच, ये भी आपके लिए अति शुभ वेला रहेगी इस सुंदर पर्व को मनाने के लिए। सिर्फ अवॉइड कहाँ करना है, दिन में डेढ़ बजे से लेकर के तीन बजे के बीच में, क्योंकि राहु काल रहेगा। एक चीज़ और बता दें, अगर किसी वजह से आपको लगता है कि डेढ़ से तीन के बीच में ही हमें पर्व करना है, उस स्थिति में आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि राहु काल है। सिर्फ हनुमान जी का ध्यान करके एक बार हनुमान चालीसा पढ़ लें और उसके बाद अपना ये कर्म कर लें, किसी तरह का कोई डर नहीं। बाकी मैंने जो दो तीन मुहूर्त आपको बताए हैं, बहुत चौगड़िया के हिसाब से कसौटी पे कसे हुए मुहूर्त बताए हैं। इन मुहूर्त में अब इतने समय में तो आदमी कर ही लेता है, फिर मैं दोहरा देता हूँ आप सबके लिए। सबसे पहला मुहूर्त सुबह छः बजे से लेकर के साढ़े सात के बीच, दूसरा मुहूर्त दिन में बारह से डेढ़ बजे के बीच और तीसरा मुहूर्त शाम को चार से छः के बीच। भाई ये तीन पड़ाव में तो आप अपने कर्म को संपन्न कर ही सकते हैं। दूसरी बात, बहन के दिल से जो दुआ निकलती है वो एक बहुत बड़ी दुआ होती है। बहन किसी पैसे के लिए या किसी ऐसी चीज़ के लिए मन नहीं होता। आप अगर कुछ बहन को देते भी हैं तो वो एक प्रेम होता है। आप बहन को एक छोटा सा कुछ भी देते हैं, मिसाल के तौर पे आप एक मिठाई का छोटा सा टुकड़ा भी बहन को खिलाते हैं या कुछ भी आप देते हैं, वो प्रेम, उसके अंदर प्रेम होता है। बहन आपकी कलाई पर राखी बांधती है, आपके मस्तक पर तिलक लगाती है, आपको सौ बलाएं बलाइयाँ देती है, आपको सौ दुआएं देती है। उसमें बहन का एक प्रेम छुपा होता है। इसीलिए मेरे दर्शकों, ऐसा प्रेम मिलता नहीं है। उनसे पूछो जिनके पास बहन नहीं है, उनसे पूछो जिनके पास भाई नहीं है, है ना। बहन है rakshabandhan है, भाई है rakshabandhan है, जहां नहीं है क्या करेंगे आप। इसलिए 15 अगस्त ध्यान रखें, दिन गुरुवार 2019, हमें ये सुंदर तरीके से पर्व मनाना है। समय मैंने बता दिया है और बाकी जैसे आपके यहाँ अपनी परिपाटी के हिसाब से, अपने हिसाब से आप जैसे मनाते हैं वैसे आप लोग मनाते रहें। इस दिन भद्रा जो है वो बिल्कुल पहले दिन बीत जाएगी, किसी तरह से भद्रा का वास दिन में नहीं है, किसी भी समय में घबराने की आवश्यकता नहीं है। हालांकि भद्रा को अवॉइड किया जाता है, राहु काल को इतना नहीं देखा जाता है, लेकिन फिर भी मैंने आपके लिए राहु काल का भी समय बता दिया है। अब लास्ट में एक मिनट आपका और लूँगा।
जहां भाई बहुत दूर रहते हों, बहन का जा पाना संभव ना हो और ये भी कहीं लगता हो कि राखी पहुंची है या नहीं पहुंची है, कहीं रास्ते में तो नहीं अटक गई है ना, ऐसा भी हो जाता है कई बार। या कई बार भाई नहीं आ रहे हैं, या भाई ने मुंह फुलाया हुआ है, या भाई किसी भी बात को लेकर के न जाने क्यों उस प्रेम से वंचित है। सौ तरह की बातें होती हैं, सबके अपने अपने परिवार होते हैं। तो बहन को ये पर्व मनाना ज़रूर है। आप अपना अशुभ ना सोचें, आप किसी का भी अशुभ ना सोचें, आप rakshabandhan ज़रूर मनाएंगी। कैसे? कृष्ण जी की कलाई पर राखी बांध देना। सबके घर में कृष्ण जी की फोटो होती है, किसी के लड्डू गोपाल होते हैं, किसी के घर में गणेश जी होते हैं, किसी के घर में राम जी होते हैं। सबके घर में भगवान किसी न किसी रूप में मूर्त, तस्वीर, मेटल की या कैलेंडर की सही। तो आप जिन्हें भी मानती हैं, जो आपके आराध्य हैं, आप उनकी दाहिनी कलाई पर इन मुहूर्तों में जो हमने बताया है, आप उन्हीं को तिलक कर दें, उन्हीं को मिष्ठान अर्पण कर दें, उन्हीं की कलाई पर आप राखी बांध दें या उनकी कलाई पर टच करा करके राखी प्लेट में रख दें। आपका त्यौहार पूरा माना जाएगा, आपके भैया की पूरी सुरक्षा होगी, भगवान का आशीर्वाद मिलेगा। दूसरी बात, अगर भाई नहीं है तो भी आप ऐसा ज़रूर करें, तो भी आप ऐसा ज़रूर करें, बहुत शुभ फल की प्राप्ति होगी। आप बहुत लोग कहेंगे कि साहब हम कृष्ण जी की कलाई पर राखी क्यों बांधें, हम गणेश जी की कलाई पर राखी क्यों बांधें, हम हनुमान जी की कलाई पर राखी क्यों बांधें? नहीं, ये वहम मत करें आप। क्यों? आपने एक मंत्र सुना है, क्या मंत्र? तमेव माता च पिता तमेव, तमेव बंधु च सखा तमेव, तमेव बंधु च सखा तमेव। जब हम ये प्रार्थना करते हैं, तमेव माता च पिता तमेव, तमेव बंधु च सखा तमेव, तमेव विद्या च द्रविणम तमेव, तमेव सर्वम मम देव, करते हैं ना आप। जब हमने भगवान को कहा तमेव माता च पिता तमेव, तुम ही मेरे माँ हो, तुम ही मेरे पिता हो, तमेव बंधु च सखा तमेव, आप ही मेरे बंधु हैं, आप ही मेरे सखा हैं, आप ही मेरे भाई हैं। तो इसलिए किसी की अनगल बातों में ना आए, बहन का मन तड़फे तो वो निश्चित तौर से भगवान को राखी बांधें, बहुत पुण्य मिलता है। और बल्कि मैं तो कहता हूँ हर rakshabandhan पर कृष्ण जी को, लड्डू गोपाल जी को, राम जी को, इनकी कलाई पर राखी बांधनी चाहिए और आपके त्यौहार में चार चांद लगेंगे और भगवान के आशीर्वाद की प्राप्ति होगी। कहीं न कहीं प्रभु का विशेष वरद आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो दर्शकों, rakshabandhan पर बस मुझे इतना ही कहना था। और एक विशेष सूचना, सूर्य राशि परिवर्तन कर रहे हैं, बुध भी राशि परिवर्तन कर रहे हैं। सूर्य का राशि परिवर्तन सत्रह तारीख को हो जाएगा, सत्रह अगस्त को हो जाएगा। क्या राशि परिवर्तन रहेगा, क्या हमें उसके लिए विशेष उपाय करना है, वो विशेषांक भी आप हमारा ज़रूर सुनिएगा। आपको कहीं ना कहीं उससे भी कुछ ना कुछ लाभ अवश्य होगा। यदि आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमारी फेसबुक पेज को भी लाइक कीजिएगा। बहुत सारी जानकारियाँ समय समय पर हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
मैं बहुत दिनों से तलाश में था कि कोई ऐसा मंच मिले या कोई ऐसे मुझे गुरु मिले जो कि मेरे को अध्यात्म क्षेत्र में आगे ले जाने का प्रयास करे। तो अपने गुरुदेव को उसमें दिखा तो मैं डायरी से भी नोट करते गया कौन सी समस्या कैसे सॉल्व होगी, कौन सी समस्या क्या होगी। तो मैं इसके पहले भी कई जगह रहा हूँ, लोग मेरे से पूछते थे हमारा ये प्रॉब्लम है कैसे करना है, वो प्रॉब्लम है कैसे करना है। तो बहुत कुछ चीज़ें ऐसे मतलब मैं संतोष में खोजने का प्रयास करता हूँ कि वो मुझे मिले और जो भी मिला उनसे बहुत कुछ मुझे सीखने को मिला।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।